अपनी श्वास के रिदम को समझना, श्वास के रिदम को अनुभव करना। श्वास के रिदम को अनुभव करने का क्या मतलब है? सांस जितनी रिदमिक होती जाएगी, सांस जितनी शांत होती जाएगी, उतना ही आपका मन शांत होगा। मन का सबसे क्लोज रिलेशन, सबसे अंतरंग संबंध दो तीन चीज़ों से होता है। श्वास के जो Pranayama के भी जितने भी ऋषि होते हैं, Pranayama के जितने वैज्ञानिक हैं, उनका ऐसा मानना होता है कि मन का सबसे ज़्यादा संबंध अपनी सांस से होता है। यहाँ एक बार थोड़ा सा मान लेते हैं, यद्यपि सांस से कम होता है, सबसे ज़्यादा सेंसेस से होता है, वो बाद के पार्ट में हम ऐड करेंगे। तो मन का सबसे क्लोज संबंध एक बार थोड़ी देर के लिए मानते हैं कि सांस से है। तो मन विचलित हुआ, सांस आपकी विचलित हुई, सांस आपकी तेज चल रही है। अब आप सांस को जब नियंत्रित करते हो, नियंत्रित करने का मतलब बहुत ज़बरदस्ती उस पर कंट्रोल नहीं करते, नियंत्रित करने का मतलब होता है ऑब्जर्वेशन, नियंत्रित करने का मतलब है रिदमिक बनाना, उसे रिदम में ढालना। तो जब आप उसको रिदम में ढालते हो तो आपके मन में जितने बहुत तेज विचार चल रहे होते हैं वो शांत होते हैं, और जैसे ही शांत होने लगते हैं आपका एक हार्मोनल सीक्रेशन होने लगता है और वो बेहतर होता है, जिससे और आप गहराई में पहुंचते हैं। शरीर के ऑर्गन में शांति होने लगती है, वे बहुत डिस्टर्ब नहीं होते, वे बहुत रिदमिक होने लगते हैं, आपकी हार्ट बीट रिदमिक होने लगती है और धीरे धीरे आप और गहन शांति की ओर चले जाते हैं। ये एक प्रैक्टिस है, 10-11 मिनट की प्रैक्टिस करो, ऑब्जर्वेशन करो, जिससे आप और बेहतर तरीके से काम कर सकते हैं।